नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ NMDC के बारे में, एक माइनिंग कंपनी के बारे में बात करूँगा। तो इस कंपनी का आ, पिछले दिनों में इस कंपनी का एक रिजल्ट यहाँ पे पब्लिश किया गया है। रिजल्ट मतलब कंपनी हर मान में किस तरीके से आ, खुद का जो प्रोजेक्ट है, मतलब खुद का जो माइनिंग है उसमें से कितना आ, सेलिंग किया है और कितना माइनिंग में कितना प्रॉफिट किया है, उसके ऊपर हर मान में एक रिपोर्ट आ जाता है। इस कंपनी का भी एक रिपोर्ट आया है तो उसी के बारे में बात करूँगा। और इस कंपनी में आप लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहिए है कि नहीं, उसके बारे में भी बताऊँगा, क्योंकि कंपनी की जो परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छा खासा है। फिर भी इस कंपनी में कुछ नेगेटिव पॉइंट है जिसको आपके सामने मैं रखना चाहता हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल भी कर देना, क्योंकि आपको daily basis stock market information चाहिए तो इस चैनल में बने रहना। तो चलो देखते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का जो नाम है वो NMDC है। इसका शॉर्ट नेम NMDC आप सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। नेशनल, यहाँ पे देखिए mineral development corporation, total iron मतलब जो आयरन है उसका माइनिंग करता है इस कंपनी। तो आयरन देखिए, आयरन बहुत आ, मतलब आयरन ऐसा ऐसा मतलब मेटल, मेटल है जो बहुत सारे प्रोडक्ट के ऊपर आ, काम में लगते हैं। तो इस कंपनी का जो काम है वो एक्चुअली माइनिंग का काम है। तो इस कंपनी का जो यहाँ पे आ, जो सब्सिडरीज है वो गवर्नमेंट का सब्सिडरीज है। यहाँ पे देखिए NMDC limited is government owner, यहाँ पे देखिए मिनरल प्रोड्यूसर। तो ऑब्वियसली ये इसका जो मतलब ओनर है, मतलब ज़्यादातर हिस्सेदारी है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास है। तो गवर्नमेंट इंडिया के पास इसके पास है। तो कंपनी जिस फील्ड में काम करती है यहाँ पे देख सकते हैं आयरन है, साथ ही साथ कॉपर है, यहाँ पे देखिए रॉक है और भी देखिए बहुत सारे हैं। तो अलग-अलग टीन है, यहाँ पे देखिए ग्राफिक्स ग्राफाइट है, डायनामाइट है। तो बहुत सारे मेटल के ऊपर कंपनी काम करते हैं। तो इस कंपनी के बारे में बात करूंगा तो कंपनी का चार्ट पैटर्न देख लीजिएगा। तो कंपनी का चार्ट पैटर्न आज के दिन जिस तरीके से परफॉर्मेंस हुआ है, मैं एक बार आपको रिलोड करके दिखा देता हूँ कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस किया है, आपको पता चलेगा। कंपनी देखिए मार्केट क्लोज हुआ है करीबन साढ़े तीन percent, three point four two percent का यहाँ पे तेजी देखने को मिला। तो इस पीछे के, इस तेजी के पीछे सिर्फ एक ही कारण है, एक ही रीज़न है। उस रीज़न के यहाँ पे मैं डिस्कस करूंगा, तो वीडियो को पूरा देखना। और आप इस कंपनी में निवेश करना चाहते हैं तो आपके लिए भी कुछ टिप्स रहेंगे, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, क्योंकि मैं बीच में इस टिप्स को बताऊंगा, तो वीडियो को स्किप मत करना।
तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का जो ब्रेकिंग न्यूज़ है वो है एक्चुअली कंपनी आज के दिन इतना तेज़ी दिखाने से मेन कारण है NMDC नवंबर मंथ का जो आयरन प्रोडक्ट प्रोडक्शन हुआ है, प्रोडक्शन रेज किया है, तो कुल मिलाकर 3.34 मैट्रिक टन, एमटी मतलब मैट्रिक टन, तो इतना बड़ा माइनिंग कंपनी ने किया है, तो उसी का फ़ायदा इस कंपनी को आज के दिन देखने को मिला। इसका रिपोर्ट आया था, आज के दिन रिपोर्ट आया, आप देख सकते हैं सुबह जब रिपोर्ट आया लास्ट अपडेट यहाँ पे देखिए सेकेंड दिसंबर ऑब्वियसली 10 बजे के बाद रिपोर्ट आया। उसके बाद स्टॉक में कितना अच्छा खासा उछाल देखने को मिला आप देख सकते हैं। तो कंपनी का जो पिछले सालों में किस तरीके से परफॉर्मेंस था वो भी आपको देखना चाहिए, तभी आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि कंपनी फ्यूचर में भी किस तरीके से परफॉर्मेंस करेंगे। तो यहाँ पे देखिए द पीएससी, यहाँ पे देखिए माइनर जो प्रोफेशनल आयरन कंपनी है वो प्रोड्यूस प्रोडक्शन जो हो रहा है वो करीबन करीबन यहाँ पे जो इंक्रीज हुआ है करीबन point six zero percent increase हुआ है, क्योंकि अभी जो है three point three four million tons मतलब जो मैट्रिक टॉन्स भी आप कह सकते हो, तो मिलियन टॉन्स पिछले नवंबर मतलब इस नवंबर का एंडिंग का रिजल्ट है और पिछले सालों में नवंबर 2020 में जो रिजल्ट था वो 3.32 मैट्रिक टन था। तो यहाँ पे करीबन देखा जाए 0.60% का यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिला। देखिए 0.060% भी बहुत होते हैं, आपको थोड़ा आपको अमाउंट लग रहा होगा मगर बहुत ज़्यादा अमाउंट है, क्योंकि करीबन करीबन यहाँ पे देखिए पिछले पिछले सालों में था three point three two metric ton और अभी बन चुके हैं three point three four metric ton. तो इतना ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है तो एक कंपनी को इसी का फ़ायदा मिलने वाला है। इसीलिए क्वार्टर बेसिस रिजल्ट भी अच्छा खासा हुआ था। मैं क्वार्टर रिजल्ट की इसके ऊपर मैं वीडियो बना दिया था, तो आप भी देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त रिजल्ट भी हुआ था। तो अभी आपको मैं दिखा दूंगा। तो ये तो ब्रेकिंग न्यूज़, ऑब्वियसली ये ब्रेकिंग न्यूज़ है क्योंकि मुझे लगता है कंपनी इस तरीके से परफॉर्मेंस करेंगे तो आपको अच्छा खासा एक प्रॉफिट भी देखने को मिलेगा। तो चलो देख लेते हैं कंपनी के बारे में। तो कंपनी आ, आ, जो NMDC कंपनी है वो टोटली माइनिंग कंपनी है, 40,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है और कंपनी कंपनी का पीओ जो है वो करीबन करीबन 3.86 है। बहुत लो लेवल का पीओ है क्योंकि कंपनी उस तरीके से भागा नहीं, उस तरीके से तेजी नहीं दिखने को मिला, तो इसीलिए इसका पी भी आपको बहुत लो लेवल में देखने को मिला है। रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड देखिए मात्र करीबन करीबन तीस मतलब तीस परसेंट, थर्टी परसेंट और return of equity twenty one percent. ये दोनों ही ज़बरदस्त पॉजिटिव सिंबल माना जाता है इस कंपनी के बारे में, क्योंकि दोनों ही अच्छा खासा परफॉर्मेंस है। मगर इतना अच्छा खासा परफॉर्मेंस होने के बाद भी कंपनी का फिगर आपको देख के आप चौंक जाओगे, क्योंकि देखिए कंपनी का फेस वैल्यू एक रुपया है और कंपनी ज़बरदस्त डिविडेंड दे चुकी है। देखिए मैं हमेशा आपको बता के आया हूँ जितने सारे गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी है वहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो मिलता है वो है डिविडेंड। आप उसमें ज़्यादा शेयर खरीदारी करके रखेंगे तो आपको डिविडेंड से आप भर जाएंगे। मतलब मान के चलिए 5.60% का डिविडेंड मतलब बहुत बड़ा अमाउंट का डिविडेंड आपको मिला होगा, आप पहले से ही निवेश करके रखे हैं तो। देखिए कोई भी कंपनी में डिविडेंड के डिविडेंड के चक्कर में निवेश मत करना, मैं आपको हमेशा बता के आया हूँ, क्योंकि डिविडेंड एक पार्ट होते हैं। डिविडेंड कंपनी का जो प्रॉफिट होता है उससे एक परसेंटेज आपको दिया जाता है, मगर कंपनी का प्रॉफिट तो देखना चाहिए ना फ्यूचर के लिए कैसे होंगे, तो उसके बारे में नहीं देखेंगे तो आप फंस सकते हैं। तो कंपनी के परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ, देखिए कंपनी का हर डेटा यहाँ पे पॉजिटिव में है, सिर्फ प्रोमोटर होल्डिंग 7% कम किया है, सिर्फ यही नेगेटिव न्यूज़ है। यहाँ पे देखिए प्रोमोटर जितना शेयर कम करेंगे इस कंपनी को उतना फायदा मिलेगा मुझे लगता है, क्योंकि गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी है, गवर्नमेंट के पास जितना हिस्सेदारी ज़्यादा रहेंगे, गवर्नमेंट जब चेंज होते रहेंगे तो देखिए आप जो गवर्नमेंट है वो दूसरा जब गवर्नमेंट आ जाएगा, मतलब मान के चले आप एक पार्टी है, दूसरा पार्टी जब आ जाएगा तब क्या होगा, वो नया रूल्स चालू कर देंगे, तो इसके इम्पैक्ट किसके ऊपर देखने को मिलेगा, ये जितने सारे गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी है इसके ऊपर देखने को मिलेगा, क्योंकि गवर्नमेंट जो डिसाइड करेंगे उसी के ऊपर कंपनी चलेंगे। तो इस तरीके से इसीलिए मैं हमेशा आपको बता के आया हूँ, गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी में अच्छा खासा फ़ायदा मिले और ना मिले, अच्छा खासा मिलने के बाद भी उस टाइप कंपनी में आप निवेश मत करिए, और निवेश करना ही चाहते हैं तो थोड़ा अमाउंट के निवेश करिए, ज़्यादा निवेश मत करिए, तभी आपको फ़ायदा मिलेगा, नहीं तो आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आ, पूरा डेटा आपको अपने सामने आ, रखा हो, तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का जो पैरामीटर है उसके हिसाब से कंपनी खुद का डेप्ट भी रिड्यूस कर रहा है, साथ ही साथ कंपनी का बुक वैल्यू ठीक ठाक लेवल में है। कंपनी पाँच साल में अच्छा खासा रिटर्न भी यहाँ पे दे चुके हैं, कुछ कंपनी ज़बरदस्त यहाँ पे डिविडेंड पे आउट भी आपको दिया है। तो सारे डेटा पॉजिटिव है, फिर भी इस कंपनी का एक डेटा मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो उससे पहले यहाँ पे देखिए कंपनी जो जितना कंपटीटर है, इसका जितना सारे कंपटीटर है उसके हिसाब से कंपनी थर्ड नंबर पोजीशन में आते हैं। देखिए वेदांता नंबर वन पोजीशन में है, कोल इंडिया सेकंड पोजीशन में है, सब सब माइनिंग और यहाँ पे देखिए मिनरल कंपनी है, इतने सारे माइनिंग करने वाला कंपनी है, उसी का नाम यहाँ पे दिया गया है। तो उसमें से थर्ड नंबर पोजीशन में NMDC है और कोल इंडिया ये भी गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी है। तो ये दोनों कंपनी गवर्नमेंट सब्सिडरीज है, इसका दोनों का परफॉर्मेंस आपको अच्छा खासा देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए रिटर्न ऑफ इक्विटी इस दोनों का कितना शानदार, और देखिए वेदांता इतना बड़ा कंपनी होने के बाद भी आप इसमें देखिए रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड कितना है, 19%। तो देखिए आपको इसी का अंदाज़ा लग जाना चाहिए, कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा खासा हो रहा है फिर भी अच्छा खासा उतना ग्रोथ नहीं हो रहा है। यहाँ पे देखिए कंपनी का जो इस क्वार्टर में रिजल्ट हुआ, नेट प्रॉफिट हुआ करीबन 2300 करोड़ का प्रॉफिट हुआ। देखिए हर सालों में कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ हो रहा है, ज़बरदस्त प्रॉफिट ग्रोथ हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हर साल में कंपनी का प्रॉफिट कितना शानदार प्रॉफिट कंपनी ने कमा के दिया है। साथ ही साथ कंपनी का सेल्स ग्रोथ भी अच्छा खासा है, प्रॉफिट ग्रोथ भी अच्छा खासा है, रिटर्न ऑफ इक्विटी भी अच्छा खासा है। मगर यहाँ पे देखिए पाँच साल में आपको चार परसेंट का रिटर्न, तीन साल में तेरह परसेंट का रिटर्न, एक साल में थर्टी फोर परसेंट का रिटर्न, मगर दस साल में आपको नेगेटिव में रिटर्न दिया, वो भी तीन परसेंट नेगेटिव, मतलब आपका फंड का तीन परसेंट डाउन। मतलब आप एक लाख रुपया निवेश करके रखे थे तो आपको करीबन करीबन तीन हज़ार रुपया लॉस हो चुके हैं। तो इसके बारे में आपको सोचना चाहिए। देखिए इतना शानदार परफॉर्मेंस अगर दूसरा कोई कंपनी देता, जो गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी नहीं है, दूसरा कोई कंपनी देता तो उसका को प्रॉफिट यहाँ पे ज़बरदस्त देखने को मिल सकता था। तो कंपनी का सबसे जो चीज़ मुझे अच्छे लगा वो है कंपनी का कर्जा। पहले नहीं था, अभी थोड़ा-थोड़ा कर्जा कंपनी ले रहा है बिजनेस चला चलाने के लिए। कंपनी के पास रिजर्व भी अच्छा खासा था, अभी बहुत बढ़िया रिजर्व हो चुके हैं। फाइव थाउजेंड से डायरेक्ट यहाँ पे देखा जाए थर्टी फाइव थाउजेंड तक कंपनी रिजर्व बढ़ा चुके हैं। साथ ही साथ कंपनी का देखिए देखिए जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो seventy two percent share holding था, अभी सिक्सटी परसेंट होल्डिंग है। और पूरा के पूरा होल्डिंग किसके पास है आप देख लीजिए, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया मतलब गवर्नमेंट के पास ही इसका हिस्सेदारी ज़्यादा है। और देखिए एफ I S के पास कितना हिस्सेदारी है, एफ I S के पास करीबन साढ़े छः परसेंट, डी I के पास करीबन बाईस परसेंट मान के चलिए, पब्लिक के पास कितना है टेन परसेंट होल्डिंग है। तो ओवरऑल सबके पास हिस्सेदारी है। मगर इस कंपनी के चार्ट पैटर्न आप देखेंगे तो आप शॉक हो जाएंगे, क्योंकि आपको एक साल का चार्ट पैटर्न दिखा दूं तो आप देखेंगे थर्टी फोर परसेंट का रिटर्न ठीक ठाक है, मैं पहले आपको दिखा चुका हूँ। मगर आप पाँच साल के चार्ट पैटर्न देखेंगे तो मात्र बारह परसेंट का रिटर्न, वो भी ठीक ठाक है। मगर आपको मैक्सिमम चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो आपको होश उड़ जाएगा, माइनस फिफ्टी सिक्स परसेंट का डाउन टेन, मतलब इतना लॉस लेकर आपको आपका फंड फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा लॉस यहाँ पे दे चुके हैं जब से लिस्टिंग हुआ कंपनी। तो ओवरऑल इस कंपनी के बारे में मैं एक ही बात कहूँगा, आप इस कंपनी से दूरी रहे तो अच्छा है। और आप डिविडेंड के चक्कर में इस, इसका कोई बोनस के चक्कर में इसमें निवेश करेंगे तो आप फंस सकते हैं। हाँ, इसके बाद भी आपको निवेश करना ही है तो आप थोड़ा अमाउंट निवेश करिए, ज़्यादा निवेश मत करिए, क्योंकि ज़्यादा निवेश करेंगे तो आपको बहुत सारे दिक्कत हो सकते हैं। फ्यूचर में आपका फंड लॉस में भी जा सकता है, क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूँ यहाँ पे गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी है, मैं आपको पहले ही दिखा चुका हूँ। आप फिर भी एक बार देख लीजिए, president of India, government of India के पास इस कंपनी का हिस्सेदारी है। तो आशा करता हूँ सारा जानकारी आपको मिल चुका है। तो इस कंपनी के ऊपर स्टडी करिए, उसके बाद निवेश करने के लिए और अवॉइड करने के लिए दोनों के लिए सोचिए, जो आपको सही लगे वो ही आप करिए। तो मेरे हिसाब से इस कंपनी से दूरी रहे तो अच्छा है। तो मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।